नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि 2020 के लिए NOBEL PRIZE का अनाउंसमेंट हो चुका है, तो उन सब के बारे में हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा हम NOBEL PRIZE के बारे में थोड़ा बेसिक्स जान लेते हैं। तो देखिए, NOBEL PRIZE जो है 1901 में दिया जाना स्टार्ट हुआ था और ये सबसे पहले हेनरी डुनंट और फ्रेडरिक पैसे को मिला था। आप थोड़ा बस नाम याद रखिए। और देखिए, एक ही अकेडमी NOBEL PRIZE सभी फील्ड में नहीं देती है, जैसा कि फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मेडिसिन की बात करें, लिटरेचर, इकोनॉमी, तो एक ही अकेडमी नहीं देती, डिफरेंट डिफरेंट है। जैसे कि रॉयल स्वीडिश अकेडमी है, वो देती है फिजिक्स और केमिस्ट्री का NOBEL PRIZE. उसके बाद में स्वीडिश अकेडमी लिटरेचर में देती है, स्वेरिंग रिस्क बैंक है वो इकोनॉमी का प्राइज देता है, कैरोलिन का इंस्टीट्यूट है वो फिजियोलॉजी और मेडिसिन। देखिए, ये सभी आपको याद करने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि एक ही एकेडमी सारे NOBEL PRIZE को नहीं देती है। या एग्जाम में कहीं आपको दिखाई देता है कि ओनली रॉयल स्वीडिश एकेडमी देता है, तो ये सब ऐसे स्टेटमेंट एब्जर्ड होते हैं और मोस्ट ऑफ the time ऐसे गलत स्टेटमेंट होते हैं। अब देखिए, यंगेस्ट नोबेल लॉरेट की अगर हम बात करें, यंगेस्ट वो बंदा या जो भी है उसको सबसे पहले कब मिला था, तो देखिए यंगेस्ट जो हैं वो मलाला यूसुफजई हैं। आप सभी को पता है 2014 में उनको NOBEL PRIZE मिला था। 2014 में मलाला यूसुफजई, आपको पता है पाकिस्तान से जो हैं, 17 साल की उन, उनकी उम्र थी जब उनको NOBEL PRIZE मिला था और पीस के लिए उनको NOBEL PRIZE मिला था। नेक्स्ट देखिए, अगर हम बात करें ओल्डेस्ट पर्सन की कि ओल्डेस्ट कौन थे सबसे जिनको NOBEL PRIZE मिला है, तो देखिए एक गुड इनफ, मतलब जॉन बी गुड इनफ हैं, उनको केमिस्ट्री में मिला था और उनकी एज है 97, I think last year ही मिला था उनको। और देखिए, केमिस्ट्री का जो NOBEL PRIZE है वो शुरुआत 1901 से नहीं मिलना स्टार्ट हुआ, केमिस्ट्री का NOBEL PRIZE 1968 में मिलना स्टार्ट हुआ है। ठीक है, 1968 के बाद, मतलब उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1969 से स्टार्ट हुआ है केमिस्ट्री का NOBEL PRIZE. और देखिए, अगर हम बात करें कि दो बार NOBEL PRIZE की, तो देखिए दो बार NOBEL PRIZE मिला है मैरी क्यूरी को। ठीक है, 1903 में उनको NOBEL PRIZE मिला था फिजिक्स में और 1911 में केमिस्ट्री में मिला था। और देखिए, पीस जो NOBEL PRIZE है, peace prize, Nobel peace prize, तो देखिए ये स्वीडन के द्वारा नहीं दिया जाता। बाकी जो पांच प्राइज हैं, chemistry, physics, medicine, literature, economy, ये सब तो दिए जाते हैं स्वीडन के द्वारा। और पीस प्राइज जो है वो ओस्लो के द्वारा दिया जाता है। ओस्लो में, ओस्लो क्या है, नॉर्वे की कैपिटल है, तो वहाँ के जो राजा हैं उनकी प्रेजेंस में दिया जाता है नोबेल पीस प्राइज। और इस साल का NOBEL PRIZE आप सभी को पता है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है, एक यूनाइटेड नेशन डेजिग्नेटेड प्रोग्राम है, तो उसको मिला है। उन सभी के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन देखिए उससे पहले फर्स्ट इंडियन कौन थे जिनको NOBEL PRIZE मिला, तो वो हैं रविंद्रनाथ टैगोर। आप कमेंट करके बता सकते हैं कौन से साल में उनको प्राइज मिला था, क्योंकि हम इंडियन हैं तो इंडिया का जरूर आपको पता होना चाहिए कि किसको किस फील्ड में NOBEL PRIZE मिला है।
अब देखिए हम बात कर लेते हैं इस साल के नोबेल प्राइज किसको मिला है। तो देखिए अगर लिटरेचर की हम बात करें तो देखिए लिटरेचर में ये मिला है लुइस ग्लुक को for her unmistakable poetic voice that with austere beauty makes individual existence universal. ठीक है, तो इनको लिटरेचर में मिला है 2020 का। उसके बाद देखिए अगर हम बात करें ये जो इकोनॉमी का नोबेल प्राइज है 2020 का, तो देखिए इनके नाम अगर आपको याद होते हैं पाउल आर मिलग्रोन या रॉबर्ट विल्सन, तो अच्छी बात है, अदरवाइज कोई बड़ा इशू नहीं है, लेकिन बस थोड़ा याद रखिए कि थोड़ा कहीं पे अगर देखने को मिल सकता है आपको। अदरवाइज आपको ये पता होना चाहिए कि इकोनॉमी का नोबेल प्राइज 2020 का ऑक्शन थ्योरी के लिए मिला है। ऑक्शन थ्योरी का मतलब होता है नीलामी का सिद्धांत। ठीक है गाइज, नेक्स्ट हम बात करते हैं पीस प्राइज के बारे में। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है हंगर के लिए, मतलब जो लोग जिनके जो भूख से मरते हैं तो उनकी सहायता के लिए इन्होंने बहुत अच्छे कदम उठाए हैं, तो इसके लिए मिला है। आप सभी को इसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि United United Nation designated programme है। नेक्स्ट अगर हम बात करें मेडिसिन के लिए तो देखिए hepatitis C, hepatitis C virus है, उसके लिए इन तीनों को ये जो हैं हार्वी जे अल्टर हैं, माइकल हॉगटन हैं, चार्ल्स एम राइस है, तो इनको मिला है नोबेल प्राइज फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी और मेडिसिन की अगर हम बात करें तो। नेक्स्ट देखिए अगर हम फिजिक्स की बात करें तो देखिए गाइस फिजिक्स के लिए ब्लैक होल, ब्लैक होल के सिद्धांत के लिए इनको मिला है। ये हैं, आप नाम थोड़ा सा याद रख सकते हैं कि रोजर पेनरोस हैं, रेनहार्ड गेंजिल हैं और फिर एंड्रिया गैज हैं। ठीक है, नाम याद रहे तो अच्छी बात है, वरना ये पता होना चाहिए फिजिक्स का मिला है ब्लैक होल के लिए ही। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें केमिस्ट्री का तो देखिए जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर मिला है, जीन एडिटिंग के लिए मिला है और ये दोनों ही महिलाएं हैं, ये भी आप बिल्कुल याद रखिए। ठीक है, एक अगर नाम याद नहीं रखता तो ऐसे याद रखिए आप, कारपेंटियर हैं, डोडना है, जेनिफर। ठीक है, तो इस और दूसरा देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जीन एडिटिंग जो टेक्नोलॉजी है उसके ऊपर हर साल यूपीएससी में या अगर आप यूपीपीसीएस की बात करें या किसी भी स्टेट का अच्छा एग्जाम की अगर बात करें तो यूपीएससी में तो लगातार 2-3 साल से ये लोग पूछते आ रहे हैं जीन एडिटिंग पे। इस बार के प्रीलिम्स में भी आपको देखने को मिलेगा अगर आपने दिया या फिर क्वेश्चन सोल्व किए हैं तो। तो I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा और अगर आपको लगता है कि मैं थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट हूँ तो देखिए आप बिल्कुल इसको बैक करके या स्लो मोशन में आप करके बिल्कुल वीडियो को देख सकते हैं। और देखिए आपको ये लेक्चर कैसा लगता है उसके बारे में बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं। और मिलते हैं तब तक के लिए एक नए वीडियो में, तब तक के लिए have a awesome day.